तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है हमारे साथ इस एग्जाम एजुकेशन के प्लेटफॉर्म पे। जैसा कि आपको पता है कि हम एक फिजिक्स का सीरीज़ कंटिन्यू कर रहे हैं, इसका main purpose I I T J E E तथा NEET के साथ साथ बोर्ड एग्जाम भी है। तो हम उसी के साथ साथ एक ऐसा सीरीज़ भी स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें हम लोग उन सभी क्वेश्चंस को एनालाइज करेंगे जो इस टाइप के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में या तो आए हुए हैं या फिर आने वाले टाइम में आ सकते हैं। तो कैसे हो सकते हैं ये क्वेश्चंस? जैसे आप देख रहे हैं ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन NEET दो हज़ार इक्कीस में आया हुआ है। तो क्या ये question, a force F, acceleration A and time T are chosen as the fundamental physical quantities. इसका मतलब क्या है, फोर्स एफ, एक्सीलरेशन ए और टाइम टी को अगर हम लोग फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी की तरह चूज करने लग जाएं तो find the dimensions of energy, तो एनर्जी की डायमेंशंस क्या हो जाएंगी, तो ये हमको देखना है। तो हिंदी में भी लिखा हुआ है क्या है, यदि बल एफ, त्वरण ए तथा समय टी को मूल भौतिक राशियां मान लिया जाए तो ऊर्जा की विमा क्या होगी। तो इसका मतलब ये है जो बल एफ है और त्वरण ए है और समय टी जो है, अगर इसको हम लोग मूल भौतिक राशि मान लें तो जो ऊर्जा है उसकी विमा क्या हो जाएगी। अब आप सोच रहे हो कि हमने तो जो भौतिक राशि पढ़ी है उसमें बल को और त्वरण को फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी की तरह पढ़ा ही नहीं है, लेकिन ये बोल रहा है तो इसके अकॉर्डिंग ही हम लोग चीज़ों को हल कर लेते हैं। कैसे करेंगे देखें आप लोग, अगर इसका हम लोग सॉल्यूशन करें तो कैसे करेंगे। हमको पता है कि जो एनर्जी होती है, एनर्जी का डायमेंशन क्या होता है, M L square T minus two होता है। तो आप ये जो ऑप्शन दे रखे हैं हमको सभी ऑप्शन में फर्स्ट टाइम एफ इसमें दे रखा है, एफ इसमें, एफ इसमें और एफ इसमें है। फिर उसके बाद सेकंड टाइम पे एक्सीलेशन दे रखा है सभी में, फिर उसके बाद टाइम दे रखा है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ से ये जो एनर्जी का डायमेंशन जो पूछा है, एनर्जी के डायमेंशन से हम लोग एफ निकाल लेते हैं कि एफ कितना है। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं M L T minus two. अब ये M L square T minus two था, इसको हम लोग M L T minus two लिख देंगे तो यहाँ पे केवल एक एल बचेगा। क्या बचा, एक एल बचा है, तो उसको ऐसे लिख देंगे। तो उसके बाद हमको एक्सीलेशन का डायमेंशन बनाना है। तो एक्सीलेशन का डायमेंशन हमको पता है क्या होता है, एल टी माइनस टू होता है। तो इसको एल टी माइनस टू बनाने के लिए क्या करेंगे हम लोग, इसमें टी स्क्वायर से ऊपर नीचे हम लोग डिवाइड और मल्टीप्लाई कर देंगे। टी स्क्वायर से हमने डिवाइड कर दिया और टी स्क्वायर से ही मल्टीप्लाई कर दिया है इस फॉर्म को बनाने के लिए। तो क्या हो जाएगा, M L T minus two, और इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, एल टी माइनस टू, क्योंकि टी स्क्वायर नीचे से ऊपर जाएगा तो टी माइनस टू लिख सकते हैं, और इंटू क्या हो जाएगा, टी स्क्वायर। अब इसके बाद आप लोग क्या देख रहे हैं, जो M L T minus two जो डायमेंशन होता है वो किसका होता है, फोर्स का। तो इसको हम लोग फोर्स का लिख देंगे डायमेंशन, है समझ में। फिर क्या है, एल टी माइनस टू है, ये किसका होता है, एक्सीलेशन का, इसको हम लोग एक्सीलेशन लिख देंगे ए, और टी स्क्वायर ऑलरेडी है ही। तो आप देख रहे हैं हमने फोर्स को, एक्सीलेशन को और टी को as a fundamental physical quantity treat कर लिया है। तो आप देख रहे हैं एफ ए टी स्क्वायर, तो इसमें कहीं है ऐसा ऑप्शन, देखो ये रहा F A T square, second option है इसमें, तो ये ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इसका, सेकंड, कितना, एफ ए टी स्क्वायर। तो इसको आप चाहें तो और भी मेथड से कर सकते हैं, जैसे कि इसमें आपसे पूछा था कि एनर्जी का डायमेंशन, तो एनर्जी का डायमेंशन आपको पता था क्या था, M L square T minus two होता है। अगर आप इन ऑप्शंस को लेके सॉल्व आउट करने लगे, जैसे पहले क्या है फोर्स, फर्स्ट ऑप्शन क्या है एफ ए एन टी। अगर हम लोग फोर्स का डायमेंशन रखें तो एन, अगर इन सभी को हम लोग सॉल्व आउट करके सभी का तीनों का डायमेंशन निकालें और उसके बाद ये एनर्जी के डायमेंशन के बराबर आ जाए तो इसका मतलब क्या है, वही ऑप्शन ठीक हो जाएगा। तो फोर्स का हमको पता है क्या होता है, M L T minus two, acceleration क्या होता है एल टी माइनस टू और इंटू टी है ही। तो जब इसको सॉल्व आउट करेंगे तो क्या हो जाएगा, एम का तो केवल वन ही दे रखा है, एल वन एल वन ये रहा तो एल टू हो जाएगा, T minus two minus two minus four और टी प्लस वन ये रहा, तो कितना हो जाएगा टी माइनस थ्री। तो आप देख रहे हैं इस डायमेंशनल फॉर्मूले को, ये जो ए ऑप्शन में दे रखा है, अगर इसको हम हल करें तो क्या आ रहा है, M L square T minus three आ रहा है, बट एनर्जी का डायमेंशन के बराबर नहीं आ रहा है। वो जो एनर्जी का डायमेंशन पूछ रहा है, पूछ रहा है कि एनर्जी का कौन सा डायमेंशन होगा, तो इसमें कोई ना कोई तो एनर्जी का होगा ही ना। तो अगर इन सभी को हम लोग सॉल्व आउट करें तो किसी ना किसी से एनर्जी का डायमेंशनल फॉर्मूला निकल के आना चाहिए। तो इससे तो आया नहीं, तो इसलिए ये विकल्प तो है ही नहीं। अगर हम लोग सेकंड को देखने लग जाएं, किसको, सेकंड विकल्प को, तो क्या होगा एफ ए, फिर उसके बाद क्या है टी स्क्वायर। अगर हम लोग इसको देखें तो हमको पता है एफ क्या होता है M L T minus two, A क्या होता है L T minus two acceleration, और ये क्या है टी स्क्वायर है। जब इसके बाद हम इसको देखेंगे तो एम क्या है, एम तो केवल एक ही दे रखा है इसमें, एम एल का कितना वन और एक ये रहा, तो एल का कितना हो जाएगा टू, टी का माइनस दो और माइनस दो माइनस चार हो जाएगा, और ये एक प्लस दो है तो माइनस चार से प्लस दो जाएगा तो माइनस का दो बचेगा, तो टी का माइनस दो। तो आप देख रहे हैं ये डायमेंशन किसका है, एनर्जी का, किसका है एनर्जी का। तो इसका मतलब ये है कि जो सेकंड ऑप्शन है, सेकंड ऑप्शन से एनर्जी का डायमेंशन निकल के आ रहा है, तो इसका मतलब सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ऐसे हम लोग अगर सी को और डी को भी सॉल्व आउट करेंगे तो इन ऑप्शन से भी एनर्जी का डायमेंशन निकल के नहीं आएगा। तो हमारे पास फाइनली आंसर कौन सा हो गया है, the option B is correct answer. अभी आप लोग ये जो क्वेश्चन देख रहे हैं ये क्वेश्चन भी NEET two thousand twenty one में आया हुआ है। तो क्या है question, if E and G respectively denote energy and gravitational constant. तो ई और जो जी है ये जो डिनोट कर रहा है किसको, ई तो एनर्जी को डिनोट कर रहा है और जी किसको कर रहा है, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट को। Then E upon G has the dimension of, तो ई अपॉन जी का डायमेंशन क्या हो जाएगा। आप लोग चाहो तो इसको हिंदी में पढ़ सकते हो। यदि ई एंड ई तथा जी क्रमशः ऊर्जा तथा गुरुत्वाकर्षण नियतांक हो तो गुरुत्वाकर्षण नियतांक को व्यक्त करते हैं तो ई अपॉन जी की विमा क्या होगी। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो हमको पता है कि इसमें पूछा गया है ई और जी की जो विमा, मतलब ई का डायमेंशन निकालो और जी का डायमेंशन निकालो और उनका रेशियो निकाल दो। तो हमको पता है एनर्जी का डायमेंशन कितना होता है, एनर्जी का डायमेंशन हमने अभी निकाला था M L square T minus two होता है। अगर हम लोग यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का डायमेंशन निकालना भी चाहें तो निकाल सकते हैं और हमको याद भी रहता है, तो निकाल लेते हैं इसको। F is equal to G M one M two upon R square. तो यहाँ से हम लोग यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का भी डायमेंशन निकाल लेते हैं। तो G is equal to कितना हो जाएगा, F का आर स्क्वायर में गुणा होगा तो F R square upon M one M two, तो is equal to F क्या है, फोर्स, तो फोर्स का डायमेंशन हमको पता है क्या होता है, M L T minus two. अब क्या देख रहे हैं इधर आर स्क्वायर, तो आर स्क्वायर का मतलब क्या है, लेंथ, तो इसको हम लोग एल स्क्वायर में ले लेते हैं upon M one M two, तो इसमें क्या लिख सकते हैं, एम स्क्वायर। उसके बाद जी का अगर हम लोग डायमेंशन देखना चाहें तो क्या हो जाएगा, एम यहाँ पे एम का वन है, इधर कहीं है नहीं, तो नीचे एम का प्लस एम का प्लस के दो है, तो ये जब इसको ऊपर ले जाएंगे या फिर एक को कैंसिल आउट कर देंगे तो ऊपर जाएगा तो कितना बचेगा, एम का माइनस वन। आप समझ सकते हो एम का प्लस वन तो ये रहा और दो नीचे है, ऊपर जाएगा तो माइनस दो प्लस वन तो माइनस वन बचेगा। एल का वन ये रहा और एल का दो ये रहा, तो एल का कितना हो जाएगा तीन, टी का माइनस दो है, केवल टी का माइनस दो ही बचेगा। तो आप देख रहे हैं जो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जी है उसका भी हमने डायमेंशन फाइंड कर लिया है, और जो एनर्जी थी एनर्जी का भी हमने डायमेंशन फाइंड कर लिया था। ये किसका डायमेंशन है, ये ये एनर्जी का डायमेंशन है, समझ रहे हैं आप लोग। तो अब इसमें जो क्वेश्चन में पूछा गया है वो ई का और जी का रेशो पूछा गया है, तो निकाल देते हैं। क्या पूछा गया है, ई अपॉन जी पूछा गया है, तो ई अपॉन जी हम जब निकालेंगे तो ई का वैल्यू कहाँ है, ये रहा। एनर्जी का डायमेंशन कितना है, M L square T minus two upon जो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है उसका डायमेंशन कितना है, M minus one L cube T minus two है, देख रहे हैं आप लोग। तो इसके बाद जब हम इसको आगे हल करेंगे E upon G is equal to, तो यहाँ पे देख रहे हैं एम का प्लस वन तो यहाँ पे है, अब नीचे माइनस वन है, तो जब ये माइनस वन वाला जब ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये प्लस का वन हो जाएगा, तो प्लस वन और प्लस वन कितना हो जाएगा, ऊपर जाके एम का प्लस का दो हो जाएगा। उसके बाद एल का दो ऊपर है, एल का तीन नीचे है, तो दो ऊपर है तीन नीचे, नीचे से ऊपर जाएगा तो माइनस का तीन होगा, तो माइनस तीन प्लस दो कितना बचेगा, एल का माइनस एक, टी का माइनस दो है और टी का भी नीचे माइनस दो है, तो ये आपस में चाहे तो इनको कैंसिल आउट कर सकते हैं, तो कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो टी का पावर कितना बचेगा, जीरो। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, एम का टू, एल का माइनस वन और टी का जीरो। तो हमारे पास फाइनली आंसर आ गया है। तो देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन है इसमें। इसमें जो पहला वाला ही ऑप्शन क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। उसके बाद हम लोग देखें सेकंड में, तो सेकंड में ऐसा कुछ भी नहीं, नहीं थर्ड में है और ना ही फोर्थ में है। तो इस तरीके से हम लोग इस क्वेश्चन को भी सॉल्व आउट कर सकते हैं। तो यहाँ से हमने फाइनली ई और जी का जो क्वेश्चन में पूछा गया था आंसर फाइनली फाइंड कर लिया है। तो इसका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, option A is correct option.